अस्सलाम व्यूवर्स, क्या हाल है आप सबके? होपफुली सब ठीक हैं, खुश हैं। Welcome back to my channel. तो जी आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ वाइट के वाइट capsules, जो कि आज मैं आपको इसका review दूंगी कि ये कैसे होते हैं, इसके side effects क्या हैं, इसके benifits क्या हैं। लंबी वीडियो नहीं होगी, वीडियो को पूरा वॉच कीजिएगा ताकि आपको समझ आ सके कि ये हमारे लिए कितने ज़्यादा side effect हैं इसके और कितने ज़्यादा इसके benifits हैं। तो कंप्लीट वीडियो को वॉच कीजिएगा। तो चलें वीडियो को स्टार्ट कर। इन सारी चीज़ों के बारे में आज हम बात करेंगे। ये बॉटल आपको सबसे पहले तो मिल जाती है किसी भी छोटी मोटी शॉप से भी मिल जाती है या किसी बड़ी जगहों से भी मिल जाती है। इसके ऊपर कोई नाम मेंशन नहीं होता, ना ही ब्रांड होता है। ये इसी तरह से बिल्कुल प्लेन बॉटल होती है और इसका कैप यहाँ पर होता है। इसकी कैप के ऊपर जो है इसकी एक्सपायरी मेंशन होती है। यहाँ पे 2025 की इसकी लास्ट एक्सपायरी है। 2022 में ये जो है मैन्युफैक्चर की गई है। तो यहाँ पर जो है मैं आपको इसका review देती हूँ। तो सर चलिए जी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं दिखाऊंगी कि ये जो वाइट capsules हैं ये यूज़ किस लिए होते हैं। तो ये यूज़ होते हैं क्रीम्स के अंदर, बहुत सारी चीज़ों में ये यूज़ किए जाते हैं, लेकिन इसको आप खा नहीं सकते, ये सिर्फ लगाने के यूज़ में यूज़ करते हैं। तो बहुत सारी चीज़ों में अक्सर पार्लर्स में हम लोग जाते हैं, फेशियल्स लेते हैं और कोई भी जब हम ट्रीटमेंट लेते हैं फेशियल्स वगैरह में, तो उसमें जो हम लोगों को रिज़ल्ट मिलता है तो ये capsules उसमें यूज़ करते हैं। ये देखें, इस तरह का ये एक कैप्सूल होता है और इसको जो है ऊपर से कट करके निकाला जाता है। तो ये हल्का सा जेम जेल फॉर्म में, लिक्विड फॉर्म में निकलता है, ऑयली टाइप का। तो ये जो है ये देखें, इसके अंदर एक बॉटल में कितने सारे जो हैं ये capsules होते हैं। तो यहाँ पर जो है मैं आपको ये बताती हूँ कि सबसे पहले तो जब हम स्किन पॉलिश घर में बनाते हैं तो हमें वो रिज़ल्ट्स नहीं मिलते। हम कहते हैं कि रिज़ल्ट्स हमें वो पार्लर वाले नहीं मिल रहे। वीडियोज़ आती हैं और अक्सर लोग पार्लर्स वगैरह में भी कहते हैं कि ये जो है गोरा करता है, बिल्कुल गोरा चिट्टा कर देता है। तो ये वाकई ही गोरा करता है, लेकिन ये इंस्टेंट गोरा करता है। जैसे अगर आप लोगों को इंस्टेंट वाइटनिंग चाहिए होती है तो आप ये उस चीज़ों में यूज़ करते हैं। लेकिन मैं आपको आज इसकी जो है वो बताती हूँ कि किस तरह से यूज़ करने चाहिए और किस किस टाइम यूज़ करने चाहिए, आ, उसके साथ साथ कि हमें कितना benifits होते हैं इसके अगर हम ज़्यादा यूज़ करते हैं और कितने इसके side effects होते हैं। तो वहाँ के रिज़ल्ट्स बिल्कुल अलग होते हैं। और हम घर पर अगर वही चीज़ ट्राई कर रहे होते हैं, अच्छे से अच्छा भी फेशियल्स कर रहे होते हैं, तो वो रिज़ल्ट्स वो नहीं आ पाते जो वहाँ इंस्टेंट मिलते हैं। तो वो क्यों मिलते हैं? वो इसी वजह से मिलते हैं क्योंकि वो लोग अपने स्किन पॉलिश में, फेशियल के मास्क में और काफ़ी सारी चीज़ों में वो लोग ऐड कर रहे होते हैं। वो भी क्या यूज़ कर रहे होते हैं? यही whitening capsules. तो whitening capsules use करना कोई बुरी बात नहीं है। काफ़ी सारी वीडियोस हैं इसमें, रेमेडीज़ भी बनाते हैं लोग, फेशियल्स भी करते हैं, बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जिसमें ये यूज़ किए जाते हैं। लेकिन मैं आपको आज ये बताऊंगी कि इसको किस तरह से यूज़ करना चाहिए। जब आप लोग यूज़ कर रहे होते हैं तो बिल्कुल ही कुछ लोग कहते हैं कि नहीं, हमें इंस्टेंट वाइटनिंग चाहिए, इंस्टेंट चाहिए, हर चीज़ इंस्टेंट चाहिए। तो हर चीज़ इंस्टेंट ज़रूरी नहीं होती, आपको अपने फेस के हिसाब से हर चीज़ करनी चाहिए। क्योंकि अक्सर ऐसा होता है कि जब हम बहुत ज़्यादा चीज़ें यूज़ कर लेते हैं फेस के ऊपर, क्रीम्स यूज़ कर लेते हैं, अक्सर जो है लोग क्रीम्स में मिला लेते हैं, तो ऐसा इतना ज़्यादा नहीं, क्योंकि ऑलरेडी जो formula cream होती है उसमें ऑलरेडी ही काफ़ी सारे इंग्रेडिएंट्स वो लोग पहले ही डाल चुके होते हैं, जो कि हम इसके अंदर उसकी और बढ़ा देते हैं कि वाइटनिंग और ज़्यादा हमारी बहुत जल्दी होगी और इस तरह से होगी, तो वो हमारे लिए जो है हार्मफुल हो जाता है। इसका ज़्यादा जो इस्तेमाल है, चाहे वो किसी मेडिसिन्स के थ्रू है या फिर आ, किसी कॉस्मेटिक्स या फिर किसी भी आ, आप फेशियल वगैरह के स्किन केयर के थ्रू करें, तो इसका ज़्यादा इस्तेमाल जो है वो हार्मफुल होता है, क्योंकि हर चीज़ को एक लिमिट में यूज़ किया जाता है। अब हम बिल्कुल ये करेंगे कि रेगुलर बेसिस में हम इसको यूज़ कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा इसको रोज़ जो है अपनी क्लिनजिंग कर रहे हैं उसके अंदर यूज़ कर रहे हैं, स्किन पॉलिश कर रहे हैं, रोज़ाना कर रहे हैं या वीक में तीन से चार दफ़ा भी कर रहे हैं, रोज़ाना नहीं भी कर रहे, तो भी ये जो है हमारे लिए हार्मफुल होता है। हाँ, इसका जो मेन जो जिस तरह से मैं आपको बताती हूँ कि आपको यूज़ करना चाहिए, तो कोशिश ये किया करें कि आप मंथ के अंदर एक बार फेशियल ले रहे हैं तो आप इसको यूज़ कर लें उसमें, या फिर कोई रेमेडी आप इसको होममेड रेमेडी बना रहे हैं, जो कि क्यूकम्बर की रेमेडीज़ हो गई हैं, स्किन वाइटनिंग रेमेडीज़ जो होती हैं क्यूकम्बर वगैरह की, या फिर किसी भी तरह की मैं आपको आगे सिखाऊंगी इस तरह की चीज़ें, तो उसमें आप इसको यूज़ कर सकते हैं। एक कैप्सूल, दो कैप्सूल आप उसमें यूज़ करें, लेकिन क्रीम्स वगैरह में खुदारा नहीं किया करें, क्योंकि क्रीम्स के अंदर ऑलरेडी पहले ही कॉजिक एसिड या और मतलब बहुत सारी चीज़ें उसके पीछे ही मेंशन होती हैं। आप जो भी क्रीम यूज़ करते हैं उसके पीछे सारी चीज़ें जो हैं मेंशन होती हैं कि क्या क्या इंग्रेडिएंट इसमें हैं। तो आप कोशिश किया करें कि उन चीज़ों में इस तरह की चीज़ें यूज़ ना करें, वो पहले ही आपकी स्किन वाइटनिंग के लिए एक लिमिट में डाल दी गई होती हैं। अब आप उसके अंदर एक्स्ट्रा चाहें कि हम ये चीज़ भी मिला लें, वो भी मिला लें और फिर इस तरह से हम इसको यूज़ करें, तो ऐसा ना किया करें। हाँ, कुछ चीज़ों में इंस्टेंट वाइटनिंग चाहिए होती है, जैसे कि अगर आपकी शादी है या कुछ लोगों की मतलब बहुत कोई भी ऐसा इवेंट है या कुछ है तो आपको इंस्टेंट चाहिए, तो मैं रिकमेंड करूँगी कि हाँ आप यूज़ कर लें, लेकिन एवरीडे आप यूज़ ना करें तो वो ज़्यादा बेस्ट है। लेकिन इसके जो है इसके साथ में काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें हैं जो कि मिला के की जाती हैं, जैसे बेओकॉस का सीरम होता है, बायोकॉस आई थिंक ऐसा कुछ नाम है, तो वो सीरम है, वो ज़्यादातर लोग इसके साथ मिलाकर यूज़ करते हैं क्रीम्स में। वो इंस्टेंट वाइटनिंग तो देता है, बहुत ज़्यादा वाइटनिंग देता है। उसके ऊपर भी मैं कभी वीडियो बनाऊंगी, कंप्लीट वीडियो बनाऊंगी और फिर बताऊंगी कि उसका मुझे क्या करना चाहिए। तो नेक्स्ट टाइम अगर आप लोगों को वीडियो उसकी देखनी हो तो मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा, तो मैं उसके ऊपर वीडियो बनाऊँगी। तो यहाँ जो है मैं आपको ये बता रही थी कि whitening capsules आप यूज़ करें, एक लिमिट में यूज़ करें, अच्छे हैं, बहुत अच्छे हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा आपके लिए benifits नहीं भी हैं इसमें। ज़रूरी नहीं है कि आप इसको यूज़ करते रहें और आप बोलें कि हाँ हाँ मैं तो गोरा हो रहा हूँ, बहुत गोरा हो रहा हूँ। वाइटनिंग इतनी नहीं चाहिए होती है, आपको अपने face पे क्लियरनेस चाहिए होती है। आपके face जितने क्लियर होगा उतना ज़्यादा अच्छा है, चाहे आपका कलर कितना ही डिम क्यों ना हो। तो इसको मैं किसी रेमेडी में भी यूज़ करके दिखाऊंगी कि किन किन चीज़ों में आप इसे यूज़ कर सकते हैं। काफ़ी सारी चीज़ों में ये यूज़ होते हैं, मैं आपको करके भी दिखाऊंगी, रेमेडीज़ भी बना के दिखाऊंगी इसकी, और कब यूज़ करें। तो नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह मिलते हैं। अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, चैनल वीडियो को शेयर करें अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में। इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी किसी अच्छी सी रेमेडी एंड रिव्यूज़ के साथ। अल्लाह हाफिज़।